Hello everyone, welcome to abhipedia powered by Abhimanyu IAS. जैसे कि आप सभी जानते हैं कि PPSC ने नायब तहसीलदार की 78 पोस्ट के लिए नोटिफिकेशन आउट किया है। तो एग्ज़ाम की अच्छी प्रिपरेशन के लिए मोस्ट इम्पॉर्टेंट है एग्ज़ाम का पैटर्न और उसका syllabus. Only after that we can prepare for that exam. तो आज की इस वीडियो के अंदर मैं आप लोगों के साथ में डिस्कस करने जा रही हूँ नायब तहसीलदार के exam pattern and syllabus. Okay, तो जैसा कि PPSC की नोटिफिकेशन में syllabus और exam pattern आया, मैं वही आप लोगों के साथ में शेयर कर रही हूँ। तो सबसे पहले exam pattern की अगर हम बात करें तो नंबर ऑफ क्वेश्चंस होंगे आपके 120। टोटल 120 क्वेश्चंस एग्जाम में आएंगे, जिसके अंदर पर क्वेश्चन 2.5 मार्क्स का होगा। That means कि टोटल कितने मार्क्स हो गए आपके 300 मार्क्स का एग्जाम होगा और उसके लिए total allotted time will be 2 hours. Okay, अब बात आती है कि 120 क्वेश्चन होंगे तो 120 क्वेश्चन का फर्दर क्या पैटर्न रहेगा, किन किन टॉपिक्स में से क्वेश्चन आएंगे। तो 120 क्वेश्चंस के अंदर से number of question from logical reasoning and mental ability 40 question mention किया गया है। जो PPSC की नोटिफिकेशन है, ऑफिशियल नोटिफिकेशन है, उसके अकॉर्डिंग उसमें सिर्फ साफ साफ यही लिखा हुआ है कि number of question from logical reasoning and mental ability will be 40। Okay, and number of question from general knowledge and current affair of national and international importance will be 80। अब अगर हम बात करें कि यहाँ पे लॉजिकल रीजनिंग तो समझ आता है कि हाँ जी लॉजिकल रीजनिंग का पार्ट हम कर लेंगे, साथ में मेंटल एबिलिटी भी मेंशन है। तो अब इससे हम क्या आ, सोचे कि भी आ, यहाँ पे मैथ आएगा नहीं आएगा, क्वांटिटेटिव एप्टीट्यूड का सेक्शन हमारा यहाँ पे बनता है नहीं बनता है। मेंटल एबिलिटी से तो माइंड में यही आता है ना कि हाँ जी सिंपल मेंटल एबिलिटी मीन्स कि उन्होंने चेक करना है कि हाँ जी हमें कितनी नॉलेज है, हमारा ब्रेन कितना वर्किंग है। बट इस तरह से नहीं है। अगर हम देखें, अगर हम PPSC के प्रीवियस ईयर के पैटर्न को देखते हैं, लाइक uh, अभी ये लगा लीजिए रिसेंटली अभी पेपर हुआ था आपका uh, पंजाब प्रिंसिपल का पेपर हुआ था, ठीक है। पंजाब प्रिंसिपल के अंदर सेम पैटर्न था और सेम syllabus था, मीन्स कि टोटल 120 क्वेश्चन और उसके अंदर भी यही मेंशन था logical reasoning and mental ability. अभी 6 दिसंबर को एग्जाम हुआ है, सभी को पता होगा। तो अब उसके अंदर आप देखिए कि ऑलमोस्ट 25 क्वेश्चन रीजनिंग के थे, ऑलमोस्ट 25 क्वेश्चन आपके 26 27 के अराउंड थे तो रीजनिंग के थे। इसके अलावा 15 क्वेश्चंस तो क्वांटिटेटिव एप्टीट्यूड वाले सेक्शन के अंदर से थे, ठीक है। तो हम इसको नहीं इग्नोर कर सकते कि हाँ जी क्वांट नहीं करना है, बट हाँ जी जो क्वांटिटेटिव एप्टीट्यूड का सेक्शन है वो एक ये लगा के चलिए कि हाँ जी जो इम्पोर्टेंट इम्पोर्टेंट टॉपिक्स है हम वही इसके अंदर प्रिपेयर करेंगे। ओके, तो अब हम सारा डिटेल में syllabus देखते हैं कि हाँ जी लॉजिकल रीजनिंग का क्या syllabus है, ठीक है, और मेंटल एबिलिटी का जिस हिसाब से PPSC के एग्ज़ाम्स के अंदर जो प्रीवियस ईयर के क्वेश्चंस हैं, ठीक है ना, प्रीवियस ईयर के क्वेश्चन पेपर है, लाइक अपना जो PPSC का कोऑपरेटिव इंस्पेक्टर का एग्ज़ाम हुआ था और अभी रिसेंटली अपना जो पंजाब प्रिंसिपल का एग्ज़ाम हुआ और भी कुछ अदर एग्ज़ाम्स हैं जो PPSC कंडक्ट कराती है। लाइक हम PCS का भी साथ में माइंड में कंसीडर करके चल सकते हैं क्योंकि एक अच्छी पोस्ट है तो ऑब्वियसली, ठीक है ना। तो अब इसके अंदर क्या है कि आ, उसके अकॉर्डिंग जो जो टॉपिक्स बनते हैं आपके लॉजिकल रीजनिंग के, ठीक है, और आपकी मेंटल एबिलिटी के, तो सभी मैं आप लोगों के साथ में अभी वन बाय वन करके डिस्कस करने वाली हूँ। तो सबसे पहले हम लॉजिकल रीजनिंग ही देखते हैं, ठीक है। तो लॉजिकल रीजनिंग के अंदर सबसे पहले आ जाता है आपका statement and assumption, statement and conclusion, statement and argument, statement and course of action, cause and effect. अब आप ये मान के चलिए कि ये वाला जो पार्ट है ना, this is the most important part, इसके अंदर से क्वेश्चंस एग्जाम में आते ही आते हैं, ठीक है ना। इसके अलावा clock and calendar, figure counting, figure counting means एक फिगर आपके पास में होगी, उसके अंदर से कुछ भी आ सकता है, जैसे कि number of squares find out करो, number of triangles find out करो, like this, okay. Mirror and water image आ सकती है, paper folding unfolding, paper cutting and figural series analogy classification, means figure पे बेस्ड आपकी सीरीज आ सकती है, एनालॉगी आ सकती है, क्लासिफिकेशन बेस्ड भी क्वेश्चंस बनते हैं, ठीक है। इसके अलावा number matrix, missing character in a figure, missing character in a figure again important है क्योंकि इसके अंदर से क्वेश्चंस आते हैं एग्जाम के अंदर कि आपके पास में एक फिगर होगी, लाइक सर्कल की फॉर्म में आ जाता है या फिर स्क्वायर की फॉर्म में या रेक्टेंगल की फॉर्म में, डिफरेंट डिफरेंट शेप के अंदर से कुछ आपके पास में एक फिगर होगी जिसमें कुछ नंबर्स मेंशन होंगे और एक पर्टिकुलर नंबर आपको फाइंड आउट करना है, तो इस तरह के क्वेश्चंस आ जाते हैं। तो missing character is also important, okay. उसके अलावा alpha numeric series most important. Alpha numeric series के अंदर आपका अल्फ़ाबेट से रिलेटेड सीरीज, नंबर से रिलेटेड सीरीज और आप ये कह सकते हो कि मिक्सचर ऑफ बोथ, ठीक है ना, नंबर और अल्फ़ाबेट दोनों से रिलेटेड जो सीरीज बनती है वो एग्जाम में आ सकती है, ठीक है। इसके अलावा कोडिंग डिकोडिंग काफ़ी इंपॉर्टेंट है, इसमें से क्वेश्चन आपका आएगा ही आएगा, डेफिनेट है, ओके। इसके अलावा ब्लड रिलेशन, ब्लड रिलेशन में से भी क्वेश्चन आता ही आता है, ठीक है। Syllogism, logical alphabet, dice and cubes, logical sequence of words. Logical sequence of words में क्या होता है कि आपके पास में चार पांच वर्ड्स गिवन होंगे और you have to arrange these those words in a sequence like a dictionary, okay, yes. Next is analogy and classification based question आ जाते हैं। सीटिंग अरेंजमेंट और पजल बेस्ड भी क्वेश्चन आ जाते हैं, means you can expect one puzzle, one puzzle और सीटिंग अरेंजमेंट हम एक्सपेक्ट कर सकते हैं। और जो लेवल होगा तो आप ये नहीं कह सकते कि बहुत ज़्यादा हार्ड लेवल की पजल या सीटिंग अरेंजमेंट आएगा। आपका जो PPSC के प्रीवियस ईयर के पेपर्स के अकॉर्डिंग अगर हम देखें तो जो पजल्स का लेवल है आपका इजी टू मॉडरेट रहता है, ठीक है, बस लॉजिकल पजल होती है आपकी। उसके अलावा order and ranking, direction sense, arithmetic operations. Arithmetic operations के अंदर जैसे कि जो हमारे प्लस माइनस के साइंस हैं उनको आ, कुछ प्रॉपर कोड दे दिया जाता है और उसके अकॉर्डिंग आपको एक पर्टिकुलर जो एक्सप्रेशन है उसको सोल्व करना होता है। ओके, यस, इसके अलावा Venn diagram again very important, Venn diagram important है, वेन डायग्राम के ऊपर बेस्ड क्वेश्चन आ सकता है आपके एग्जाम के अंदर। ओके, हम एक्सपेक्ट कर सकते हैं। यस, तो ये सारा आपका लॉजिकल रीजनिंग का syllabus हो गया। ओके, इसके अलावा अगर हम मेंटल एबिलिटी की बात करें कि हाँ जी, तो मेंटल एबिलिटी के अंदर जो इंपॉर्टेंट टॉपिक्स बनते हैं अकॉर्डिंग टू मी, और मैं अपने हिसाब से भी नहीं बता रही, मैं आपको सिंपल एनालिसिस के बाद बता रही हूँ कि हाँ जी कोऑपरेटिव इंस्पेक्टर का एग्ज़ाम हो गया, आपका पीसीएस का एग्ज़ाम हो गया है, ठीक है, और आपका लगा लीजिए अपना जो है अभी एग्ज़ाम हुआ है पंजाब प्रिंसिपल का एग्ज़ाम हुआ है। तो इस तरह से जो एग्ज़ाम्स पीपीएससी कंडक्ट करती है बेसिकली उसके अकॉर्डिंग जो टॉपिक्स हैं तो वो क्या है, सिंप्लीफिकेशन, सिंप्लीफिकेशन डायरेक्ट और you can say कि आपके पास में स्टेटमेंट बेस्ड, स्टेटमेंट बेस्ड सिंप्लीफिकेशन आ सकती है। लाइक कि आपके पास में एक प्रॉपर स्टेटमेंट गिवन है कि हाँ जी, फॉर एग्जांपल आप ये ले सकते हो कि बर्ड्स हैं, एनिमल्स हैं, तो इस तरह के क्वेश्चंस आपके बन सकते हैं, ठीक है, डिस्ट्रीब्यूशन ऑफ थिंग्स बन सकती है आपकी, ठीक है ना। तो इस तरह से लॉजिकली आपका सिंप्लीफिकेशन बेस्ड क्वेश्चन आ सकते हैं, ठीक है जी। इसके अलावा नंबर सीरीज अगेन इंपॉर्टेंट है, मैंने लॉजिकल रीजनिंग के अंदर भी इसको कवर किया है और मेंटल एबिलिटी में भी कवर कर रही हूँ कि नंबर सीरीज इंपॉर्टेंट है। ओके, यस, इसके अलावा डाटा इंटरप्रिटेशन भी काफ़ी, आप ये कह सकते हो पीपीएससी वालों का फेवरेट टॉपिक है कि हाँ जी डीआई में से भी क्वेश्चन आ जाता है कि एक पर्टिकुलर टेबल पे क्वेश्चन आ गया या फिर पाई चार्ट पे बेस्ड क्वेश्चन आ गया, ये भी ईजी लेवल का होता है, बस थोड़ा सा लॉजिकल जरूर होता है। क्योंकि आप ये देखिए कि एग्जाम के अंदर मेंटल एबिलिटी मेंशन है, ना कि क्वांटिटेटिव एप्टीट्यूड, मीन्स कि क्वेश्चंस आपके लॉजिकल होंगे, ठीक है ना, लॉजिकल क्वेश्चंस होंगे और अर्थमेटिक पे बेस्ड होंगे, और you can say कि अर्थमेटिक रीजनिंग आ रही है भाई, बस, ठीक है ना, कि अर्थमेटिक रीजनिंग है। अब यहाँ पे इसके अलावा एवरेज, रेशियो एंड प्रोपोर्शन, अब इनके ऊपर बेस्ड प्रॉब्लम ऑन एजेस पे क्वेश्चन आ जाते हैं। Ages again very important, ages, data interpretation, okay, series, ये तो मैं कहती हूँ काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, आपको बिल्कुल भी इसके ऊपर ये नहीं करना कि हाँ जी मैंने नहीं करना, आपको इनको अच्छे से प्रिपेयर करना है। ओके, क्योंकि एजेस पे क्वेश्चन आ जाता है, वो रेशियो बेस्ड भी आ जाता है आपका, एवरेज बेस्ड भी आ जाता है। ओके, या फिर डीआई और आपके पास में simplification and number series. Okay, again percentage, percentage तो वैसे भी आपको नॉलेज होनी चाहिए, क्योंकि अगर मान लो डीआई आती है या फिर रीजनिंग में भी कोई इस तरह का कोई क्वेश्चन आ जाता है तो आपको आना चाहिए। Percentage, profit loss, time and work, time and distance, और टाइम एंड डिस्टेंस के अंदर बेसिकली ट्रेन्स के ऊपर बेस्ड प्रॉब्लम्स आ जाती है। लाइक like मैंने अभी आपको बताया कि एवरेज एंड रेशियो और प्रोपोर्शन में से प्रॉब्लम ऑन एजेस आ जाता है। ओके, एजेस पे बेस्ड प्रॉब्लम्स आ जाती हैं। Same way time and distance के अंदर ट्रेन्स वाले क्वेश्चंस एग्जाम में पूछ लिए जाते हैं, क्योंकि लॉजिकल क्वेश्चन होते हैं। फॉर एग्जांपल मैं कहती हूँ कि एक ट्रेन के अंदर एक पर्सन बैठा हुआ है, ठीक है, दूसरी ट्रेन के अंदर एक, सॉरी, एक, दूसरी ट्रेन जा रही है, तो उस पर्सन ने काउंट देखा कि भाई इतनी देर के अंदर उसने मेरे को क्रॉस कर दिया ट्रेन ने, ठीक है। तो लॉजिकल क्वेश्चन है, इनके अंदर कैलकुलेशन कुछ खास नहीं होती, बस सिंपल ये है कि हाँ जी आपकी मेंटल एबिलिटी चेक करनी है उन्होंने, ठीक है ना। तो इस तरह के क्वेश्चन जो टॉपिक्स हैं ये आप लोगों ने कवर करने हैं। ओके, अब हम आते हैं जनरल अवेयरनेस पे। तो जनरल अवेयरनेस के 80 क्वेश्चन हैं, तो ये आप ये कह सकते हो कि हाँ जी हमारा मोस्ट इंपॉर्टेंट पार्ट है जनरल अवेयरनेस। तो जनरल अवेयरनेस के अंदर आप लोगों ने क्या क्या कवर करना है, इसके अंदर हम कवर करेंगे history, polity, Indian economy, Indian geography and environment. इसके अंदर जो रिवर्स वगैरह पे बेस्ड क्वेश्चन है ना काफ़ी आते हैं, ठीक है ना, रिवर्स अच्छे से पढ़ लेना। इसके अलावा जनरल साइंस अगेन इंपॉर्टेंट है। इसके अलावा मिसलेनियस जीके भी आप लोगों ने प्रिपेयर करनी है, लाइक बुक्स एंड ऑथर हो गए, इंपॉर्टेंट डेज हो गए आपके, ठीक है जी, स्पोर्ट्स बेस्ड क्वेश्चन हो गए, तो इस तरह के भी आपको क्वेश्चंस प्रिपेयर करने हैं। ये आपके मिसलेनियस जीके के ये क्वेश्चन, साथ में ये करंट पे भी आपके ये टॉपिक्स बनते हैं, तो ये भी आप लोगों ने अच्छे से प्रिपेयर करने हैं। इसके अलावा हम बात करते हैं करंट अवेयरनेस की, तो करंट अवेयरनेस के अंदर आपकी नेशनल और इंटरनेशनल दोनों मेंशन की हुई है, तो इसलिए करंट के अंदर से आपने कुछ भी नहीं स्किप करना है। करंट अवेयरनेस आपने अच्छे से करंट इवेंट्स के ऊपर आपको अच्छे से प्रिपेयर करना, ओके। इसके अलावा पंजाब जी के मेंशन है, तो पंजाब जी के का क्या है कि आ, चार पांच क्वेश्चन आपके एग्जाम में बन सकते हैं, तो पंजाब जी के भी आपको प्रिपेयर करने हैं, ओके, यस। तो अब हम बात करते हैं कि ये सारा जब आपका जैसे कि जनरल अवेयरनेस हो गया आपका, ठीक है जी, मेंटल एबिलिटी एंड रीजनिंग, सारा का सारा सेक्शन आप लोगों ने तैयार करना, तो हम तैयार कैसे करें, ठीक है ना, एक प्रॉपर वे होना चाहिए। तो उसके लिए क्या कर सकते हो आप, अगर आप लोगों ने ऑलरेडी तैयारी कर रखी है, आप लोगों के अंदर काफ़ी लोग होंगे जिन्होंने अभी ऑलरेडी पीपी अपना पीसीएस की प्रिपरेशन करी है, तो उन्होंने फॉर्म फिल किया होगा। तो पीसीएस वालों के लिए तो मैं अभी यही कहूँगी आप लोगों को कि हाँ जी आप टेस्ट सीरीज़ परचेज कर लीजिए कोई ना कोई, तो उससे के अंदर क्या होगा कि हाँ जी आपकी अच्छे से प्रिपरेशन हो जाएगी, ठीक है, और आपको खुद को ऐसे भी पता चल जाएगा कि, कि हाँ जी आपका कितने तैयारी है आप लोगों की, ओके। वैसे भी मैं ये कहती हूँ कि हाँ जी अपनी जो प्रिपरेशन है उसको स्ट्रीमलाइन करने के लिए टेस्ट्स तो आपके मस्ट हैं, ठीक है ना। अब इसके अलावा स्टेप बाय स्टेप प्रिपरेशन के लिए हाँ जी अभिपीडिया आप लोगों के लिए एक कंप्लीट कोर्स लेके आया है। इस कंप्लीट कोर्स के अंदर हम आपको step by step, step by step complete जो नायब तहसीलदार का exam pattern है उस पे बेस्ड हमने ये कोर्स तैयार किया है। और इस कोर्स के अंदर हम आप लोगों को logical reasoning, mental ability, okay, and your general awareness, current affair complete आप लोगों को करवाएंगे थ्रू वीडियोस। अब इसके अंदर आपकी जो वीडियोस हैं, वीडियोस के साथ साथ में आपको हर वीडियो के साथ में पीडीएफ भी मिलेगी। इसके अलावा आपको हर एक वीडियो के साथ में एक टेस्ट भी मिलेगा, सो दैट कि पर्टिकुलर टॉपिक के साथ साथ में कि हाँ जी अभी मैंने ये पढ़ा, उसके अंदर से मेरा कितना तैयार हो गया, ओके। तो ये वीडियो कंप्लीट वीडियो कोर्स है। इसके अलावा हमने एक टेस्ट सीरीज़ भी है। टेस्ट सीरीज़ बिल्कुल जो PPSC ने आपका एग्ज़ाम का पैटर्न प्रोवाइड किया है उसी पैटर्न पे आप लोगों के लिए एक टेस्ट सीरीज़ प्रोवाइड कर रहे हैं हम, तो आप टेस्ट सीरीज़ भी ले सकते हो, ओके। तो आज आप लोगों को डिस्क्रिप्शन के अंदर जो हमने लिंक प्रोवाइड किया है, तो शाम तक आपको इसके अंदर सारी की सारी डिटेल्स अवेलेबल हो जाएंगी। तो आप जो आपको बेटर लगता है, जिन लोगों ने ऑलरेडी जैसे पीसीएस की प्रिपरेशन कर रखी है या किसी भी एग्ज़ाम की प्रिपेयर कर रहे हो ऑलरेडी, तो उनके लिए टेस्ट सीरीज़ बेटर है। इसके अलावा कुछ लोग ऐसे हैं जिन्होंने अभी फॉर्म फिल किया है, तो उनके लिए वीडियो कोर्स काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट रहेगा। हाँ जी, one most important thing is कि आप दोनों भी ले सकते हो। आपका पास में कॉम्बो पैक भी है कि हाँ जी आप कंप्लीट वीडियो कोर्स भी ले रहे हो, साथ में आप टेस्ट सीरीज़ भी ले रहे हो, तो उसके अंदर आपका जो भी कंसेशन है वो हो जाएगा। तो आप कंप्लीट भी ले सकते हो, complete video course plus test series. इसके अलावा अभिपीडिया के Portal पे, Portal का भी लिंक आपका डिस्क्रिप्शन में अवेलेबल है। तो Portal पे आप जाएंगे तो वहाँ से आपको पर्टिकुलर, मान लीजिए किसी का जीएस अच्छा है, ठीक है, जीएस भी अच्छा होल्ड है, और वो कहते हैं कि हाँ जी सर आप मुझे लॉजिकल रीजनिंग और मेंटल एबिलिटी का पार्ट चूज़ करना है, तो वो भी हमारे पास में है ऑप्शन, तो आप Portal पे जाके वो भी देख सकते हो। बट अभी जो कंप्लीट प्रिपरेशन के लिए तो मैं ये कहूँगी कि हाँ जी this is the best one. Okay, so best of luck, thank you so much.